Devika और कृतिका को दी धमकी, छूटे देविका और कृतिका के पसीने। हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका चैनल टेलीपीप्स, मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त आरजे सारिका। कलर्स टीवी की पॉपुलर शो suman indori के आने वाले एपिसोड में क्या नया, क्या खास, क्या धमाकेदार देखेंगे, चलिए इस वीडियो में हम आपको बताते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर ले ताकि हर एक अपडेट्स आपको मिलती रहे। सीरियल suman indori के आने वाले एपिसोड में ढेर सारे ट्विस्ट एंड टर्न्स आप देखने वाले हैं, जहां पर आप देखने वाले हैं कि किस तरीके से यहां पर सुमन बजाने वाली है दोनों बहनों की बैंड, यानी कि देविका और कृतिका के। दरअसल यहां पर सुमन को तो ये पता ही था पहले से कि कृतिका जो है वो पागलपन का नाटक कर रही है, सुमन को इस घर से भगाने के लिए वो है नहीं। और यहाँ पर सुमन को ये भी पता था कि ऐसा कृतिका देविका के कहने पे कर रही है। आने वाले ट्रैक में आप देखेंगे मज़ेदार ट्रैक, जहाँ पर आप देखेंगे कि किस तरीके से यहाँ पर देविका और कृतिका को लगता है कि सुमन घर छोड़कर चली गई है, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि सुमन ने ये ठान लिया है कि वो तीर्थ के घर में ही रहेगी, तीर्थ के साथ रहेगी, तीर्थ का साथ नहीं छोड़ेगी और देविका और कृतिका को सबक सिखाएगी। जहां पर दिवाली के मौके पर अपने घर पर लौटती है सुमन, और साथ ही साथ आप देखेंगे कि किस तरीके से दिवाली पर एक बहुत बड़ा और, और साथ ही साथ आप देखेंगे कि किस तरीके से यहाँ पर सुमन को घर लौटता देख होश उड़ जाते हैं कृतिका और देविका के। यही नहीं, सुमन यहाँ पर ये कहती हुई नजर आती है कि घर की लक्ष्मी के बिना भला दिवाली कैसे हो सकती है, इसीलिए मुझे आना पड़ा। हैप्पी दिवाली कहती है यहाँ पर सुमन कृतिका देविका को, और साथ ही साथ यहाँ पर सुमन कृतिका देविका को धमकी देती है। यहाँ पर सुमन कहती है कि अब मैं आप दोनों की सच्चाई सारे घर वालों के सामने लाऊंगी। जी हाँ, यहाँ पर सुमन अब घर वालों को बताएगी कि कैसे कृतिका पागलपन का नाटक कर रही थी, वो पागल नहीं थी और ऐसा वो देविका के कहने पे कर रही थी। सीरियल suman indori से जुड़ी लेटेस्ट अपडेट के लिए देखते रहिए हमारे चैनल टेली पीप्स को।